ब्रेके बाद आपका एक बार फिर स्वागत है कावण रूट पर नेम प्लेट को लेकर सुप्रिम कोट का बड़ा फैसला सामने आया है दुकानदारों के नेम प्लेट लिखने पर अंतरिम रोक सुप्रिम कोट की दरब से लगाई गई है दुकानदारों को पहचान बताने की जरूरत नहीं है सुप्रिम कोट की तरब से एक आ गया है साथी साथ मदरप्रदेश, यूपी और उत्राखंड सरकार को सुप्रिम कोट ने नोटिस भी जारी किया है शुक्रवार तक सरकारों को जवाब देने के लिए सुप्रिम कोट की तरब से कहा गया है बड़ी खबर कावण रूट पर नेम प्लेट को लेकर सामने आई है जहाँ पर सुप्रिम कोट ने बड़ा फैसला करते हुए जो सरकारों के फैसले हैं उस पर अंतरिम रोक लगा दी है जो कावल यात्रा रूट थे उनमें जो दुकाने पढ़ रही थी उन पर नेम प्लेट लगाय जाने का आदेश जारी किया गया था और कई दुकानदारों ने आप तस्वीरे भी देख सकते हैं किस तरह से अपने ठेलों पर अपनी दुकानों पर अपने नाम चस्पा किया हाला कि सुप्रिम कोर्ट में आज सुनवाई हुई इस पूरे मामले को लेकर अभिशेक मनु सिंग भी याजिका करताओं की तरफ से इस मामले की सुनवाई में शामिल हुए उनके तर्क से सुप्रिम कोर्ट संतुष्ट हुआ और सुप्रिम कोर्ट ने अंतरिम रोक इस